Hello everyone, आज मैं आप लोगों के साथ में karvachouth makeup look share करने वाली हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पर करूँगी अपना स्किन केयर। मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ Alps Goodn का सैंडलवुड टोनर एंड इसका रिव्यू भी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। अगर आपने मेरी वो वाली वीडियो को नहीं देखा है तो प्लीज़ आप जाकर के मेरे चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। एंड गाइस, इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ गुड वाइब्स का tea tree and papaya oil control serum, जो कि ऑयली स्किन वालों के लिए बेस्ट ऑप्शन है। अगर आपकी नॉर्मल स्किन है, कॉम्बिनेशन है, ऑयली स्किन है तो आप इस सीरम को यूज़ कर सकते हैं। एंड गाइस, जितने भी प्रोडक्ट मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ इन सभी के परचेस लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अगर आप इनमें से कोई भी प्रोडक्ट परचेस करना चाहते हैं तो एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स को एंड उस लिंक के थ्रू आप इन प्रोडक्ट्स को परचेस कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं तो। एंड इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ Alps Goodn का ऑरेंज जेल। अगर आप मॉइस्चराइज़र यूज़ नहीं करते हैं या फिर आपकी ऑयली स्किन है तो आपके लिए जेल बेस्ट ऑप्शन है। इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ दी जैकलिन हिल पैलेट, जिसका रिव्यू भी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। एंड इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ लाइट ब्राउन कलर, जिसे मैं अपनी पूरी आई लिड पर अप्लाई करूँगी। एंड गाइज, आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी है नेचुरल वर्षा 1996। अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा गाइज। सो, इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ये डार्क ब्राउन कलर। एंड जो मैं यहाँ पर Makeup ब्रश यूज़ कर रही हूँ ये Makeup ब्रशेज़ हैं पूना स्टोर के। अगर आपने पूना स्टोर के Makeup ब्रश अभी तक यूज़ नहीं किया है तो प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, स्मूथ है। एंड मैंने ये Makeup ब्रश जो है वो अमेजोन से परचेज़ किए हैं एंड इनका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड की ये eye shadow palette, glitter eye shadow palette है। एंड गाइस, इसमें आपको सिंगल कलर ही मिलता है एंड इसे मैंने पर्पल से परचेज़ किया है। सो, मैं कुछ इस तरह से इसे अप्लाई करूँगी अपने आई लिड पर एंड दूसरी आईज़ पर भी मैं इसे इसी तरह से अप्लाई करूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ये सिल्वर ग्लिटर एंड आप देख सकते हैं। एंड गाइज, इसे मैंने लोकल मार्केट से परचेस किया है, सो इसका मैं लिंक आप लोगों के साथ में शेयर नहीं कर सकती। इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड की ब्रो किट। इसका रिव्यू भी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ एंड इसे मैंने पर्पल से परचेस किया है। इसी से मैं अपनी आईब्रो को फिल करने वाली हूँ।
एंड गाइज अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में जो बेल आइकन होगी उसे भी क्लिक कर दीजिए, जिससे कि मैं जब भी अपनी कोई न्यू वीडियो डालूंगी उसे सबसे पहले आप अपने फ़ोन पर देख सकोगे। एंड इसके बाद में मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ स्टेक वर्की का पेन आईलाइनर। इसे मैंने पर्पल से परचेस किया है एंड इसका रिव्यू भी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जा करके आप मेरे चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। एंड जितने भी प्रोडक्ट्स के रिव्यूज़ मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ, सो उन वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप चाहे तो वहाँ से भी इन वीडियोज़ को वॉच कर सकते हैं। इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ स्टेक वर्की की ब्लैक काजल एंड इसे भी मैंने पर्पल से ही परचेस किया है। इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ ब्लू हेवन का मस्कारा। अगर आप एक कॉलेज गर्ल है या फिर आप एक वर्किंग वूमन है या फिर ऐसे ही आपको डेली मस्कारा यूज़ करना अच्छा लगता है तो आपको वाटरप्रूफ मस्कारा डेली यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो जल्दी से निकलता नहीं है और जिसे यूज़ करने से आपकी जो लेसेस है वो बहुत ही ज़्यादा वीक हो जाती हैं। जब आप उसे घिस घिस कर निकालती हैं तो उससे क्या होता है कि आपकी लेसेस बहुत ज़्यादा वीक हो जाती हैं, झड़ने लगती हैं, टूटने लगती हैं। एंड आपको डेली यूज़ में वाटरप्रूफ मस्कारा यूज़ नहीं करना है। आप ब्लू हेवन का मस्कारा यूज़ कर सकती हैं because ये वाटरप्रूफ भी नहीं है और आपकी लेसेस को ख़राब भी नहीं करेगा। ईजिली आप इसे डेली यूज़ में यूज़ कर सकती हैं। एंड इसे आप लोकल मार्केट से भी परचेस कर सकती हैं, इसे आप ऑनलाइन भी परचेस कर सकती हैं। सो अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल जाता है। एंड इसका डिटेल में रिव्यू भी मैं ऑलरेडी अपने चैनल पर डाल चुकी हूँ, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जा करके आप मेरे चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। एंड इस वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप उस लिंक के थ्रू भी जान सकते हैं कि ब्लू हेवन का मस्कारा यूज़ करने के और आपको क्या क्या बेनिफिट्स हैं। एंड इसके बाद आप देख सकते हैं मैं कुछ इस तरह से अपनी आई कॉर्नर पर ये वेट एंड वाइल्ड की ग्लिटर आई शेडो अप्लाई कर रही हूँ। एंड गाइज इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ पॉन्ड्स की B B cream. एंड आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर प्राइमर यूज़ नहीं किया है, ना ही मैं फाउंडेशन यूज़ करने वाली हूँ और ना ही मैं कंसीलर यूज़ करने वाली हूँ। ओनली Ponds B B cream से ही मैं अपना पूरा Makeup बेस जो है वो तैयार करने वाली हूँ। एंड आप देख सकते हैं कितने अच्छे से मेरा Makeup बेस तैयार हो जाएगा। एंड गाइज मैंने इसे लोकल मार्केट से परचेस किया है, आप इसे ऑनलाइन से भी परचेस कर सकते हैं। आपको इसमें दो शेड मिल जाते हैं, एक है जीरो वन और दूसरा है जीरो टू। मेरी Ponds B B cream का शेड नंबर है जीरो वन। अगर आपका स्किन टोन मेरी स्किन टोन से मैच करता है तो आप इसमें जीरो वन शेड नंबर ले सकते हैं। आप अपनी स्किन टोन के हिसाब से इसमें शेड चुन सकते हैं।
एंड गाइज अगर आपको लगे कि आपको कम कवरेज मिली है तो आप इसकी डबल लेयर भी लगा सकते हैं, आपका Makeup बिल्कुल भी पैची नहीं लगेगा। वैसे मैंने इसमें सिंगल लेयर ही लगाई है, सिंगल लेयर में भी मुझे फुल कवरेज इसकी मिल गई है। एंड इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का फिट मी कॉम्पैक्ट। अगर आपकी नॉर्मल स्किन है, कॉम्बिनेशन है, ऑयली स्किन है तो मेबलिन आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। मेबलिन का कॉम्पैक्ट, कंसीलर, फाउंडेशन ये सभी आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है गाइज, अगर आप अपने Makeup को लॉन्ग लास्टिंग बनाना चाहते हैं तो। इसके बाद मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ हाईलाइटर। मेरे पास में है ये स्विस ब्यूटी का हाईलाइटर। एंड गाइज अगर आप एक वर्किंग वुमन हैं, आप एक कॉलेज गर्ल हैं, आपके पास में इतना टाइम नहीं है कि आप इतने सारे Makeup प्रोडक्ट्स डेली यूज़ कर सके, सो आप एक ओनली एक product से ही अपना Makeup बेस तैयार कर सकते हैं। आपने देखा मैंने आपके सामने ही यहाँ पर ना ही तो फाउंडेशन यूज़ किया है, ना कंसीलर, ना primer. Only one product Ponds BB cream से ही मैंने अपना Makeup बेस तैयार किया है। एंड सात से आठ घंटे तक आराम से ये आपका Makeup ऐसा का ऐसा ही रहेगा, आपको टचअप की भी ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है यहाँ पर। एंड गाइज अगर आपके साथ में ऐसा होता है कि कुछ टाइम के बाद में आपका जो Makeup है वो काला पड़ जाता है, लगभग ज़्यादातर सबके साथ में ऐसा होता है। पहले मैं अपना स्किन केयर रूटीन फॉलो नहीं करती थी तो मेरे साथ में भी ऐसा ही होता था। अगर आपके साथ में भी ऐसा होता है कि आपका Makeup थोड़े से टाइम के बाद ही काला पड़ने लगता है, सो आपको अपना स्किन केयर रूटीन ज़रूर फॉलो करना है। उसके बाद आप देखिएगा आपका Makeup बिल्कुल भी काला नहीं पड़ेगा। एंड गाइज मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ आई एमस्टरदामन की लिक्विड लिपस्टिक। इसका परचेस लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। ये रेड लिक्विड लिपस्टिक है गाइज, हर आउटफिट के साथ में बहुत ही अच्छी लगेगी। एंड यहाँ पर मैंने लहंगा कैरी किया है। आप चाहे तो इस Makeup के साथ में आप साड़ी, कुर्ती, वेस्टर्न ड्रेस, जो मर्जी जैसा मर्जी आप चाहे वैसा कैरी कर सकते हैं। एंड नीचे से जो मेरा लहंगा है वो कुछ इस तरह का है गाइस। एंड यही है मेरा फाइनल लुक। आप चाहे तो दुपट्टे को कुछ इस तरह से भी कैरी कर सकते हैं। अगर आप दुपट्टा सर पर नहीं रखना चाहते तो आप इस तरह से भी दुपट्टे को कैरी कर सकते हैं। अगर आप सर पर पल्लू रखना चाहते हैं तो आप कुछ इस तरह से भी दुपट्टा रख सकते हैं। एंड गाइज यही था मेरा आज का वीडियो। आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आई हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा एंड शेयर कीजिएगा। सो मैं मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.